Hello students, how are you? Welcome to my YouTube channel Pankaj Physics Gulati. Students, आपको इस चैनल पर ना केवल graduation and post graduation physics के टॉपिक्स की सबसे आसान एक्सप्लेनेशन देखने को मिलती है, बल्कि आपको साथ के साथ ये भी बताया जाता है कि आपको एग्ज़ाम में क्या और कैसे लिख के आना है, ताकि आप सिर्फ एक VIDEO देख के ही अपने नोट्स बना सकें और एग्ज़ाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स ला सकें। तो स्टूडेंट्स, आज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पाइए नोटिफिकेशन मेरी नई VIDEO का सबसे पहले। इसी कैटेगरी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे MSc physics semester 1 mathematical physics unit 3 के एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है generating function for Laguerre polynomial. देखिए स्टूडेंट्स, पिछले VIDEO में हमने देखा था laguerre polynomial, जिसको हम डिनोट करते हैं एल एन एक्स से, ये सीरीज सॉल्यूशन होता है laguerre डिफरेंशियल इक्वेशन का। तो laguerre डिफरेंशियल इक्वेशन का series solution L N x कैसे फाइंड किया जाता है वो आप इस VIDEO में जाके देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। देखिए स्टूडेंट्स, जो laguerre polynomial होती है एल एन एक्स, जिसका एक्सप्रेशन होता है L N x is equal to summation r is equal to zero to n minus one की power r n factorial x की power r divide by r factorial square n minus r factorial. तो इस सीरीज को, इस laguerre polynomial को हम एक फंक्शन से बना सकते हैं, जनरेट कर सकते हैं, और वो फंक्शन होता है कुछ इस प्रकार से one upon one minus t e की power minus t x one minus t. जब आप इस फंक्शन को, इस एक्सपोनेंशियल टर्म को एक्सपेंड करते हैं तो आपको एक बहुत लंबी सीरीज मिलती है। अगर आप उस सीरीज में t की पावर n के कॉफिशिएंट्स इकट्ठे कर लेते हैं, t की पावर n के कॉफिशिएंट्स को एक साथ कलेक्ट कर लेते हैं, तो आपको जो टर्म मिलती है वो होती है, यही टर्म आपको मिलती है, और वो होती है laguerre polynomial. इसलिए इस फंक्शन को हम बोलते हैं generating function for Laguerre polynomial L N x. तो आपको एक क्वेश्चन एग्जाम में किस प्रकार से पूछा जाएगा, आइए वो देखते हैं। पहले show that L N x is the coefficient of t की power n in the expansion of 1 upon 1 minus t e raise to power minus t x upon 1 minus t. हमने ये शो करना है कि जब हम इसको एक्सपेंड करेंगे तो इसके एक्सपेंशन में जो t की पावर n के कॉफिशिएंट्स होंगे वो हमें एल एन एक्स देंगे, मीन्स ये वाला एक्सप्रेशन देंगे। और कैसे पूछा जा सकता है आपको एग्जाम में क्वेश्चन ये वाला, और prove that 1 upon 1 minus t e raise to power minus t x 1 minus t is equal to summation n equal to 0 to infinity t की power n L n x means जब आप इस फंक्शन को एक्सपेंड करते हैं तो जब आप इसकी एक्सपेंशन में t की पावर n के कोफिशिएंट्स इकट्ठे करेंगे तो आपको एल एन एक्स मिलेगा, मीन्स ये एक्सप्रेशन मिलेगा। तो स्टूडेंट्स कैसे हम ये काम करेंगे ये हम हम देखेंगे आने वाले सेक्शंस के अंदर। तो स्टूडेंट्स चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रूफ करते हैं अपने रिजल्ट को। तो आप हेडिंग बनाएंगे प्रूफ। जो laguerre polynomial L N x का generating function होता है उसकी फॉर्म जो है वो कुछ इस प्रकार से होती है। अब हमें इस फंक्शन को एक्सपेंड करना है और कलेक्ट करने हैं हमें t की पावर n के कॉफिशिएंट्स, जो कि हमें L N x Laguerre polynomial का एक्सप्रेशन ही देगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर लिखा हुआ है e की पावर समथिंग और हमें पता है e की पावर x की एक्सपेंशन क्या होती है, one plus x by one factorial plus x square by two factorial plus x cube by three factorial and so on. इसको हम समेशन की फॉर्म में ऐसे लिख सकते हैं, e की power x is equal to summation r is equal to zero to infinity. यहाँ पर x की पावर जीरो है, यहाँ पर x की पावर वन है, यहाँ x की पावर टू है, x की पावर थ्री है एंड सो ऑन। तो यहाँ पर आ जाएगा x की पावर r। यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है जीरो फैक्टोरियल, यहाँ पर वन फैक्टोरियल, यहाँ two factorial, three factorial and so on. तो यहाँ पर आर फैक्टोरियल लिख दिया। तो e की पावर x की जो एक्सपेंशन होती है उसको हम इस समेशन से एक्सप्रेस कर सकते हैं। सेम फॉर्मूला हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं। तो आप लिखेंगे one upon one minus t summation r equal to zero to infinity, नीचे आर फैक्टोरियल है तो आर फैक्टोरियल तो एज it is आ जाएगा, इसको आप वन अपॉन आर फैक्टोरियल लिख दीजिए। यहाँ पर एक्स लिखा हुआ है, यहाँ पर ये लिखा हुआ है एक्स की जगह, तो आपको इस एक्स की जगह ये टर्म पुट करनी है। तो यहाँ पर लिखेंगे आप minus t x by one minus t की पावर are. तो सारी टर्म्स का पावर are अलग अलग कर दीजिए तो आपको क्या मिलेगा ये वो देखते हैं, is equal to one upon one minus t. इस स्टेप के बाद ये वाला स्टेप आएगा, तो summation r equal to zero to infinity और वन बाय आर फैक्टोरियल. ये देखिए माइनस वन है, माइनस वन की पावर are आप अलग कर दीजिए, टी की पावर are आप अलग कर दीजिए, एक्स की पावर are आप अलग कर दीजिए, और नीचे है आपके पास वन माइनस टी और इसकी पावर भी आर है तो यहाँ पर आर कर दीजिए। देखिए यहाँ पर वन माइनस टी की पावर वन है और यहाँ पर आर है तो ये अंदर जाके बन जाएगा आर प्लस वन. तो इसको आप लिखेंगे नेक्स्ट स्टेप में, चाहे तो आप इसी स्टेप में कर सकते हैं, r equal to zero to infinity minus one की पावर are, इस वन को लिखने की जरूरत नहीं है अब, टी की पावर are, x की पावर are, नीचे आ जाएगा आर फैक्टोरियल और ये हो जाएगा वन माइनस टी की पावर आर प्लस वन. तो ये वन माइनस टी की पावर आर प्लस वन को अगर हम ऊपर लेके जाएं तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ऊपर जाके साइन इसका नेगेटिव हो जाएगा, वन माइनस टी की पावर आर प्लस वन. तो जो नीचे पावर प्लस की थी वो ऊपर जाके माइनस की हो गई। तो स्टूडेंट्स आपके लेफ्ट हैंड साइड में वही टर्म चल रही है, ई की power minus t x divide by one minus t. तो स्टूडेंट्स हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं, इसके आगे के स्टेप्स हम देखेंगे आने वाले सेक्शंस के अंदर।
तो स्टूडेंट्स आइए आगे बढ़ते हैं। पिछले सेक्शन में हम इस स्टेप तक पहुंच चुके थे। अब हमें इस टर्म को बाइनोमियली एक्सपैंड करना है। यहाँ पर हमें एक आइडेंटिटी यूज करनी होगी और वो आइडेंटिटी होती है वन माइनस एक्स की पावर माइनस एन। जब आप इसका बाइनोमियल एक्सपेंशन करते हैं तो आपको कुछ इस प्रकार की सीरीज मिलती है, one plus n x plus n n plus one by two factorial x square plus n n plus one n plus two by three factorial x cube and so on. बहुत ही सिंपल एक्सपेंशन है, बड़ी आसानी से याद की जा सकती है। तो आपको क्या करना होगा, जहां जहां पर x लिखा है वहां वहां पर t put करना होगा और जहां जहां पे n लिखा हुआ है इस n की जगह आपको पुट करना होगा r plus one. तो आप इसको, इस टर्म को एक्सपेंड कर सकते हैं बाय यूजिंग this expansion. तो आप लेफ्ट हैंड साइड में एज it is लिखेंगे equal to summation r equal to zero to infinity ऐसी रहेगा, माइनस वन की पावर are ऐसी रहेगा, टी की पावर are x की पावर are ऐसी रहेंगे, नीचे आर फैक्टोरियल ऐसे रहेगा। इसको एक्सपेंड करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, वन मिलेगा, प्लस इस एन की जगह आपको रखना होगा r plus one, r plus one, और इस एक्स की जगह आपको रखना होगा टी, प्लस एन की जगह आपको रखना है आर प्लस वन, इस एन की जगह आपको आर प्लस वन रखना है तो r plus one plus one कितना हो जाएगा, r plus two by two factorial, और इस एक्स की जगह आपको रखना है टी, और यहाँ पर देखिए यहाँ पर एन है तो यहाँ पर आ जाएगा आपका आर प्लस वन, यहाँ पर आ जाएगा आपका आर प्लस टू, और इस एन की जगह जब आर, आर प्लस वन रखेंगे तो ये बन जाएगा आर प्लस थ्री, और यहाँ पर आएगा आपका टी क्यूब और नीचे आ जाएगा three factorial plus up to so on. तो स्टूडेंट्स अगले स्टेप में आप क्या करेंगे, इस टी की पावर are को हर एक टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे। तो आइए मल्टीप्लाई करते हैं, equal to summation r equal to zero to infinity minus one की पावर are, x की पावर are, नीचे आ जाएगा आर फैक्टोरियल। इस टी की पावर are को पहले वन से मल्टीप्लाई कीजिए तो आपको मिलेगा टी की power r plus r plus one, और यहाँ पर टी की पावर वन है तो टी की पावर are into T की पावर वन हो जाएगा टी की पावर आर प्लस वन, और नीचे आएगा आपके पास, नीचे आपके पास कुछ नहीं है तो यहाँ पर कुछ मत लिखिए, plus r plus one r plus two, यहाँ पर हो जाएगा टी की पावर आर मल्टीप्लाई टी की पावर टू हो जाएगा टी की पावर आर प्लस टू, नीचे two factorial plus so on. आगे की टर्म्स आप छोड़ सकते हैं, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपको तीन टर्म्स सफिशिएंट है, एक दो तीन टर्म्स। तो स्टूडेंट्स यहाँ तक हम पहुंच चुके हैं, लेफ्ट हैंड साइड में आपका यही चल रहा है। तो स्टूडेंट्स इसके आगे के स्टेप्स हम देखेंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो स्टूडेंट्स आइए आगे बढ़ते हैं। पिछले सेक्शन में हम इस स्टेप तक पहुंच चुके थे। पिछले सेक्शन में जो लास्ट स्टेप था वही एज it is मैंने यहाँ पर लिखा है। तो इसके आगे के जो दो तीन स्टेप्स हैं वो बड़े आपको ध्यान से देखने हैं क्योंकि वहीं से आपका रिजल्ट तैयार होगा। तो अगले स्टेप में आप क्या करेंगे, Left hand side same चलती रहेगी, equal to summation r equal to zero to infinity minus one की पावर are, x की पावर are, are factorial, बड़ी ब्रैकेट स्टार्ट करनी है। अब आपको हर एक टर्म को, चाहे ये टर्म हो, चाहे ये टर्म हो, चाहे ये टर्म हो, इसको आर फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई भी करना है और डिवाइड भी करना है। तो आप क्या लिखेंगे, आर फैक्टोरियल से ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया और आर फैक्टोरियल से नीचे डिवाइड कर दिया टी की पावर are को। तो यहाँ पर तो आर फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया। अब आपको अगली टर्म के साथ भी ऐसे करना है, आर प्लस वन तो ऐसे ही लिखा हुआ है, आर फैक्टोरियल ऊपर भी लगा दिया, आर फैक्टोरियल नीचे भी लगा दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, टी की पावर आर प्लस वन लिख दिया, plus r plus one r plus two ऐसे ही रहेगा, ऊपर आर फैक्टोरियल लिख दिया, नीचे आर फैक्टोरियल लिख दिया, मल्टीप्लाई कर दिया आर फैक्टोरियल से, डिवाइड कर दिया आर फैक्टोरियल से, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, two factorial as it is, T की पावर आर प्लस टू ऐसे ही करना है। तो इस स्टेप में हमने क्या किया है, ब्रैकेट के अंदर हर एक टर्म को आर फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई और डिवाइड किया है। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स आप मल्टीप्लाई में यहाँ पर वन फैक्टोरियल भी लिख सकते हैं, क्योंकि वन फैक्टोरियल जो होता है वो वन ही होता है, तो वन लगाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा यहाँ पर। और इसी तरह से आप यहाँ पर जीरो फैक्टोरियल भी लिख सकते हैं साथ में आर फैक्टोरियल के, क्योंकि जीरो फैक्टोरियल की वैल्यू भी वन ही होती है, क्योंकि हम एक सीक्वेंस बनाना चाहते हैं zero factorial, one factorial, two factorial and so on. तो नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करेंगे, ध्यान से देखिएगा, summation r equal to zero to infinity minus one की पावर are, x की पावर are, are factorial, ये टर्म ऐसी रहेगी जो ऊपर लिखी हुई थी। ब्रैकेट के अंदर आपको हल्का सा चेंज करना है, कैसे करना है, आर फैक्टोरियल को आपको लिखना है r plus zero factorial, T की पावर are को लिखना है टी की power r plus zero, r में जीरो ऐड कर दो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इस पावर में आर में जीरो ऐड कर दो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, zero factorial r factorial plus, अब r plus one into r factorial क्या होता है, ये होता है आर प्लस वन फैक्टोरियल। देखिए आर प्लस वन फैक्टोरियल को खोलिए, क्या मिलेगा आपको, आर प्लस वन, फिर आर प्लस वन में से एक माइनस होगा तो ये बन जाएगा आर फैक्टोरियल। तो आर प्लस वन फैक्टोरियल को आप ऐसे लिख सकते हैं r plus one r factorial. तो इसलिए हमने r plus one into r factorial को आर प्लस वन फैक्टोरियल से रिप्लेस कर दिया, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। इसी तरह से r plus two r plus one into r factorial को आप लिख सकते हैं आर प्लस टू फैक्टोरियल। आइए मैं ये भी बता देता हूँ मैं आपको कैसे लिखा। आर प्लस टू फैक्टोरियल को जब आप एक्स खोलेंगे तो क्या होता है, आर प्लस टू लिखा जाता है, फिर आर प्लस टू में से एक माइनस होगा तो वो बन जाएगा आर प्लस वन। तो अगली टर्म कौन सी होगी, आर प्लस वन में से एक माइनस किया जाएगा तो ये हो जाएगा आर फैक्टोरियल। तो इन तीनों टर्म्स की जगह हम आर प्लस टू फैक्टोरियल लिख सकते हैं। R plus two, r plus one, r factorial की जगह आर प्लस टू फैक्टोरियल लिखा जा सकता है। टी की पावर आर प्लस टू ऐसे देगा, नीचे टू फैक्टोरियल आर फैक्टोरियल ऐसे देगा, प्लस सो ऑन। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमें एक सीक्वेंस मिल गया। अब इस ब्रैकेटेड टर्म को हम समेशन की फॉर्म में लिख सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे। समेशन, यहाँ पर जो लिमिट्स होंगी वो होंगी s equal to zero to infinity, s और आर में आप कंफ्यूज मत होना, ये एस है। देखिए स्टूडेंट यहाँ पर आर प्लस जीरो है, r plus one, r plus two है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं r plus s factorial T की पावर, यहाँ पर आर प्लस जीरो है, आर प्लस वन है, आर प्लस टू है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं टी की पावर आर प्लस एस।
डिवाइड में जीरो वन टू फैक्टोरियल चल रहा है तो उसको हम लिख सकते हैं एस फैक्टोरियल, और आर फैक्टोरियल सब में कॉमन है तो वो ऐसे ही आ जाएगा। तो इस ब्रैकेटेड टर्म को हम समेशन की फॉर्म में कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स एक दो स्टेप्स और बचे हैं, वो हम देखेंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो स्टूडेंट्स आइए बढ़ते हैं आगे। पिछले सेक्शन में हम यहाँ तक पहुँच चुके थे, ये स्टेप तक हमने कंप्लीट कर लिया था। देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर आ रहा है t की power r plus s, but हमें तो t की पावर n चाहिए। तो अगला स्टेप हमारा क्या होगा, इस r plus S को हम रिप्लेस करेंगे n से। तो आप लिखेंगे put r plus s is equal to n so that, यहाँ से s की वैल्यू आ जाएगी आपके पास n minus are. तो इस ब्रैकेट में जहाँ जहाँ s लिखा हुआ है वहाँ वहाँ आपको n minus are put करना है, और जहाँ जहाँ आपका r plus S लिखा हुआ है वहाँ वहाँ n put करना है। तो यही आपका नेक्स्ट स्टेप होगा। तो समेशन ये वाली टर्म्स ऐसी रहेंगी, r equal to zero to infinity minus one की पावर r, x की पावर r, नीचे r factorial summation. अब ये जो s term है वो किस में कन्वर्ट हो चुकी है, n की टर्म्स में कन्वर्ट हो चुकी है। तो इस यहाँ पर लिमिट जो है वो आएंगी n equal to zero to infinity हो जाएगा। यहाँ पर s को हमने n में चेंज कर दिया है, r plus S किसके बराबर है, n के बराबर है। तो यहाँ पर आ जाएगा n factorial और यहाँ पर आ जाएगा r plus S की जगह n, और नीचे इस s की जगह आ जाएगा n minus r, n minus r factorial, और यहाँ पर r factorial as it is रहेगा। अब दोनों समेशन जो हैं वो कंबाइन कर लीजिए। इस समेशन को पहले लिख दीजिए summation n equal to zero to infinity, इस समेशन को यहाँ पर लिखिए summation r equal to zero to infinity, और टर्म्स देखिए कंबाइन कीजिए टर्म्स को, माइनस वन की पावर अकेला है ये ऐसे ही रहेगा। उसके बाद आपके पास x की पावर r ऐसे ही रहेगा। उसके बाद आपको लिखना है n factorial, n factorial लिख दीजिए, और नीचे यहाँ पर r factorial multiply r factorial ये हो जाएगा r factorial का स्क्वायर, और n minus are factorial ऐसे लिख दीजिए, और यहाँ पर बड़ी ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए, और ये t की पावर n जो बचा है वो यहाँ लिख दीजिए। तो स्टूडेंट्स ये जो अंदर लिखा हुआ है ये यहाँ पर आपको हल्का सा चेंज करना है। यहाँ पर n minus are factorial लिखा हुआ है और फैक्टोरियल जो है वो कभी भी नेगेटिव नहीं होता, तो मीन्स n minus are की जो वैल्यू होगी वो हमेशा greater than equal to zero होगी। तो मीन्स यहाँ पर जो r हमारे पास निकल के आएगा वो निकल के आएगा n greater than equal to r, means जो r की वैल्यू होगी वो या तो n से छोटी होगी या n के बराबर होगी। तो जो हमने यहाँ पर लिमिट्स लिखी हुई हैं r equal to zero to infinity, जब ये सारा एक्सप्रेशन इस टर्म में कन्वर्ट हो गया है, n की टर्म्स में कन्वर्ट हो गया है, तो यहाँ पर आपको r की लिमिट जो है वो चेंज करनी होगी। यहाँ पर r equal to zero to n करना होगा, क्योंकि r की जो वैल्यू होगी मैक्सिमम वैल्यू वो n के बराबर हो सकती है, क्योंकि n minus r factorial negative नहीं हो सकता। तो ज-, जैसे ही आप इस एक्सप्रेशन में को रिप्लेस करेंगे, s equal to n minus r put करेंगे और r प्लस s की जगह n पुट करेंगे इस एक्सप्रेशन में, तो ये एक्सप्रेशन जो है वो n के टर्म्स में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर लिमिट जो है वो r equal to zero to infinity के बजाय r equal to zero to n हो जाएंगी। तो यहाँ पर भी आप r equal to zero to n ही लिखेंगे because r n minus r factorial is always positive, ये नेगेटिव नहीं हो सकता और इसके लिए कंडीशन ये होगी कि r को less than equal to n होना पड़ेगा। तो स्टूडेंट्स ये जो टर्म लिखी है अंदर ब्रैकेट में ये क्या है, ये आपका laguerre polynomial ही तो है, n equal to zero to infinity t की पावर n। यहाँ पर इसको आप एल एन एक्स से रिप्लेस कर सकते हैं t की पावर n, और इक्वल टू में आपका चल रहा है one minus t e raise to power minus t x divide में है आपके पास वन माइनस टी। मीन जब आप इस फंक्शन को एक्सपेंड करते हैं और इसकी एक्सपेंशन में जब आप t की पावर n का कॉफिशिएंट देखते हैं तो वो एल एन एक्स लिख निकल के आता है, जहाँ पर एल एन एक्स जो है वो है इस टर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है L N x summation r equal to zero to n minus one की पावर are, साथ में एन, एन फैक्टोरियल, साथ में एक्स की पावर are और नीचे आर फैक्टोरियल का स्क्वायर और साथ में एन माइनस आर फैक्टोरियल। तो मीन्स आप इस फंक्शन से एल एन एक्स को जनरेट कर सकते हैं। इस एक्सपेंशन में, इसकी एक्सपेंशन में जो टी की पावर एन के कोफिशिएंट होंगे वो एल एन एक्स की वैल्यू देंगे। तो स्टूडेंट्स ये था आपका topic generating function for Laguerre polynomial. I hope आपको आज का टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। मिलेंगे किसी और important topic of mathematical physics के साथ। Till then take care.